Everyone, welcome back to my YouTube channel. And आज की वीडियो में हम लोग कवर करेंगे क्वेश्चन नंबर टू हमारा 5.1 exercise का। ठीक है, तो सबसे पहले हम आप लोग के साथ क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहे हैं कि आपको पहले चार टर्म्स लिखने हैं। तो आप लोगों ने अगर वीडियो एक्सप्लेनेशन नहीं देखा है इस चैप्टर को, आप लोग को देखना है। फिफ्टीन मिनट्स में पूरे चैप्टर की क्विक समरी है, वो सारी चीज़ें लिखी हुई हैं और वो सब मैंने समझा रखा है। एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाकर के ज़रूर से चेक करिएगा। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ही वो बनाई गई हैं so that new latest videos आप लोगों के साथ शेयर हो सकें। ठीक है, तो उसमें आप लोग अगर देखोगे ना तो मैंने काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स लिए हैं या फिर पी वाई क्यूज़ बताए हैं, वो सब उस वीडियो में पंद्रह मिनट की वीडियो में आपको पता चल जाएगा। अभी हम आपका क्वेश्चन शेयर कर देते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि आपको चार टर्म्स निकालने हैं, कि आपको चार टर्म्स निकालने हैं। फर्स्ट टर्म आपको गिवन है जिसका ए, फर्स्ट टर्म ए होता है, सबको पता है, ए गिवन है। कॉमन डिफरेंस यानी कि उस सारे टर्म्स को, यानी कि A one, A two, A three, A four, इन सबको जब एक एक करके माइनस कर रहे हैं तो कॉमन डिफरेंस टेन आ रहा है। तो आपको चार ऐसे टर्म्स निकालने हैं, चार ऐसे टर्म्स निकालने हैं। तो ए गिवन है, आप लोगों को पता है पहला टर्म तो टेन ही हो जाएगा, है ना। दूसरा टर्म कैसे निकालते हैं, ए टू, ए टू कैसे निकलेगा, ए टू कैसे निकलता था, A one, A one, A one जो हमारा टेन था उसमें कॉमन डिफरेंस को ऐड कर देते थे, ए टू निकल आता था, तो ए टू हमारा ट्वेंटी हो गया। ठीक है, और ए थ्री हमें निकालना है, सपोज करिए ए थ्री और ए फोर निकालना है ना हमें, तो ए थ्री कैसे निकलता था, A two plus common difference जो भी दे रखा है। तो ए टू क्या है, ट्वेंटी आया था हमारा और ये टेन आ गया, तो हमारा ए थ्री क्या आ गया, थर्टी आ गया। इसी तरीके से ए फोर निकाल लो, ए थ्री कितना आया, टेन थर्टी आया, तो ए थ्री प्लस का कॉमन डिफरेंस जो भी आपको दे रखा है क्वेश्चन में, थर्टी ए आया था हमारा ए थ्री प्लस का टेन, फोर्टी हमारा ए फोर आ जाएगा। विद this हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया है। और क्वेश्चन में आंसर क्या लिखोगे लास्ट में, लॉक करना आंसर को ज़रूरी है। मैंने आपको पेपर प्रेजेंटेशन वाली वीडियो में भी बताया है कि maths में जिसमें मेरे सेवेंटी आउट ऑफ एट्टी आए थे, ठीक है, वो वाला पेपर आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है। बट मेरे जो बोर्ड्स में मार्क्स आए थे वो हंड्रेड ऑन हंड्रेड आए थे। ठीक है, ये आपके सेवेंटी आउट ऑफ एट्टी वाला क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी मैंने शेयर कर दिया है, उसमें आप लोग के साथ टिप्स एंड ट्रिक्स सब शेयर की हैं, आप लोग देख सकते हो।
जैसे उसमें मैंने आप लोगों को बताया था देयरफॉर आंसर कैसे लिखना है, तो हमारा आंसर क्या था, टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी। ये हमारे फर्स्ट फोर टर्म्स हैं, ऐसे करके हमें लिखना है। तो आंसर की रिप्रेजेंटेशन कैसे करनी है, इस तरीके से। पहला टर्म दे रखा है, कॉमन डिफरेंस दे रखा है, सेकंड टर्म कैसे निकालेंगे, first term plus common difference. ऐसे नहीं लिखना चाह रहे हो अगर, ऐसे नहीं लिखना चाह रहे हो अगर, एक सेकेंड पेन चेंज कर लेते हैं। ऐसे फर्स्ट टर्म ऐसे नहीं लिखना है तो ए प्लस डी लिख दो, नो वरीज, क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं होगा फर्स्ट टर्म पूरा लिखो फिर कॉमन डिफरेंस पूरा लिखो, इसलिए। या थर्ड और सेकंड निकाल लिया, ऐसे ही फोर्थ निकाल लिया, एंड लास्ट में hence first four terms of an A P are ten twenty thirty forty. With this हमने क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट कर लिया है, सॉल्व कर लिया है अपना। And if you are new to my channel please subscribe it. Till then take care, bye bye.